हेलो फ्रेंड्स, हम लोग सब्जेक्ट बायोलॉजी ghatna chakra का पढ़ रहे थे। 2022 की ghatna chakra है आपकी। हम लोगों के 10 सेट हो चुके हैं, अब हम लोग 11 सेट करने जा रहे हैं। हमारा चैप्टर bacteria चल रहा है, ठीक है। सेट 11 जीवाणु bacteria. क्वेश्चन 11, किसी जीवाणु में के फ्लैजिला में माइक्रोट्यूब्यूल्स का क्रम होता है। Microtubular arrangement in bacterial flagellum, bacteria के फ्लैजिला यानी कि फ्लैजिलम की बात की जा रही है कि उसमें माइक्रोट्यूबुलर अरेंजमेंट किस तरह का होता है। तो आपके bacteria जो है वो पहली बात है कि वो मोनेरा में आते हैं, ठीक है। तो आप ये याद रखिएगा, इसके साथ साथ इनका अरेंजमेंट होता है नाइन प्लस ज़ीरो, ठीक है। ऑप्शन सी यहाँ पर राइट है। जीवाणु bacteria में उपस्थित फ्लैजिला में माइक्रोट्यूब्यूल का क्रम नाइन प्लस ज़ीरो होता है। यूकैरियोट्स कोशिकाओं में नाइन प्लस टू का क्रम होता है, ये याद रखिएगा। ये प्रोकैरियोट्स हैं bacteria, तो इनमें क्या है नाइन प्लस ज़ीरो है, लेकिन जो यूकैरियोट्स होंगी उसमें नाइन प्लस टू क्रम होता है, जिसमें नौ सूत्र किनारे तथा दो सूत्र बीच में होते हैं, ठीक है। इस तरह से अरेंजमेंट होता है, ठीक है। नौ नाइन जो होंगे वो किनारे होंगे, दो जो होंगे वो बीच में होंगे, ठीक है। इस तरह से होता है। जीवाणु व माइकोप्लाज्मा क्या है, प्रोकैरियोटिक कोशिका है, और इसमें क्या होगा, नाइन प्लस ज़ीरो अरेंजमेंट होगा। हमें याद रखना है जो प्रोकैरियोट्स हैं उनमें नाइन प्लस ज़ीरो अरेंजमेंट रहना है। क्वेश्चन ट्वेल्व, निम्नलिखित जीवों में असीम केंद्रीय कोशिकाओं के उदाहरण कौन से हैं? इंग्लिश में पढ़ लेते हैं। Which of the following organism are example of prokaryotic cells, ठीक है। प्रोकैरियोटिक सेल्स के एग्जाम्पल कौन है? फर्स्ट है bacteria एंड माइकोप्लाज्मा, ठीक है, यही पहले ही आंसर बिल्कुल सही है। दूसरा देखते हैं blue green algae and red algae, ये तो एल्गी में आ गया आपके। माइकोप्लाज्मा एंड फंगी गलत ऑप्शन है। वायरस एंड ब्राउन एल्गी, ये भी ऑप्शन ए आपका यहाँ पर राइट आता है, यानी कि bacteria एंड माइकोप्लाज्मा किसके अंदर आती है, प्रोकैरियोटिक सेल के अंदर आती है। प्रोकैरियोटिक सेल का मतलब जिसके पास ऐसी सेल हो जिसका न्यूक्लियस कैसा हो, प्रिमिटिव हो। प्रो मतलब प्रिमिटिव, कैरियोटिक मीन्स कैरियन, ठीक है, कैरियन मीन न्यूक्लियस, तो जिसका न्यूक्लियस प्रिमिटिव होता है वो प्रोकैरियोटिक सेल कहलाती हैं, और वो कौन सी है, bacteria एंड माइकोप्लाज्मा। हिंदी में कहें तो जीवाणु व माइकोप्लाज्मा। क्वेश्चन थर्टीन, दूध से दही किसके द्वारा बनता है? ठीक है, दूध से जो दही बनता है, milk is change into curd by Acetobacter aceti, Bacillus megaterium, Xanthomonas citri और नन ऑफ द अबव। ठीक है, तो इसमें ऑप्शन हमारा कौन सा रहेगा, डी ही रहेगा।
क्योंकि दूध से जो दही दही बनता है वो बनता है आपके या तो लैक्टोबैसिलस से या स्ट्रेप्टोकोकस से, ठीक है। तो इसमें कोई भी ऐसे ऑप्शन हमें नहीं दिए गए हैं। दूध से दही बन दही उत्पन्न करने वाले जीवाणु जीवाणु bacteria स्ट्रेप्टोकोकस लैक्टिस हैं, ठीक है, तथा लैक्टोबैसिलस श्रेणी के होते हैं, ठीक है। जैसे कि वो किस श्रेणी के होते हैं, सीरीज बता रहे हैं, लैक्टोबैसिलस श्रेणी के होते हैं। एग्जाम्पल दे दिया स्ट्रेप्टोकोकस लैक्टिस। ये जीवाणु दूध में उपस्थित शर्करा यानी कि शुगर को किसमें बदल देते हैं, लैक्टिक एसिड में बदल देते हैं, जिससे क्या हो जाता है, दूध से दही प्राप्त हो जाता है, ठीक है। तो आपको याद रखना है कौन, स्ट्रेप्टोकोकस लैक्टिस या लैक्टोबैसिलस श्रेणी के bacteria जो होते हैं वो दूध से दही बनाते हैं और जो शुगर होती है इसको कन्वर्ट कर देते हैं लैक्टिक एसिड में, यानी कि शर्करा को लैक्टिक अम्ल में बदल देते हैं। क्वेश्चन फोर्टीन, एंटीबायोटिक शब्द किसने दिया? फ्लेमिंग, वाक्समैन, फुंक, जेनर, ठीक है। फिर है English में the term antibiotic was count coined by, ठीक है। तो आपका बी आंसर इसमें सही, वाक्समैन ने दिया था, ठीक है, याद रखिएगा ये। और जो फंक आपके हैं इन्होंने विटामिन टर्म दिया था, ठीक है। चलिए आगे पढ़ते हैं। एंटीबायोटिक शब्द वाक्समैन से प्रतिपादित है। इन्होंने स्ट्रेप्टोमाइसिन नामक एंटीबायोटिक का निर्माण किया, ठीक है, स्ट्रेप्टोमाइसिन नामक एंटीबायोटिक का निर्माण किया। और फ्लेमिंग ने क्या किया था, फ्लेमिंग ने सर्वप्रथम एंटीबायोटिक की खोज की थी तथा पेनिसिलिन नामक एंटीबायोटिक बनाई थी। दो बातें इसमें हमें मिल रही हैं सीखने को। एक तो वाक्समैन की बात कर रहे हैं कि इन्होंने एंटीबायोटिक टर्म दिया, ठीक है। उसके बाद इन्होंने क्या बनाई, स्ट्रेप्टोमाइसिन नामक एंटीबायोटिक का निर्माण किया। लेकिन फ्लेमिंग ने सर्वप्रथम, यहाँ पे देखिए ऐसे पूछा गया, नहीं पूछा गया कि कब, बस the term antibiotic was coined by, तो आपका वाक्समैन है। लेकिन यहाँ पे कह रहे हैं फ्लेमिंग ने, जो फ्लेमिंग साइंटिस्ट थे उन्होंने सर्वप्रथम एंटीबायोटिक की खोज की थी। मतलब टर्म तो आपके वाक्समैन ने दिया, लेकिन सबसे पहले अगर एंटीबायोटिक किसी ने बनाई है तो वो कौन है, फ्लेमिंग है, जिन्होंने पेनिसिलिन नामक एंटीबायोटिक बनाई है। इसको बहुत अच्छे से ध्यान रखिएगा और अच्छे से पढ़िएगा। एक बार और पढ़ देते हैं। एंटीबायोटिक शब्द वॉक्समैन ने प्रतिपादित किया था, इन्होंने स्ट्रेप्टोमाइसिन नामक एंटीबायोटिक का निर्माण किया था, ठीक है। फ्लेमिंग ने सर्वप्रथम सबसे पहले एंटीबायोटिक की खोज की थी तथा पेनिसिलिन नामक एंटीबायोटिक बनाई थी। अगर सबसे पहले पूछा जाए सर्वप्रथम, ठीक है, सबसे पहले किसने किया, बनाई, तो वो बनाई तो पेनिसिलिन गई थी और किसने बनाई थी, फ्लेमिंग ने बनाई थी। लेकिन यहाँ क्वेश्चन था कि शब्द किसने दिया एंटीबायोटिक, तो शब्द एंटीबायोटिक वाक्समैन ने दिया और उन्होंने जिस एंटीबायोटिक का को बनाया वो थी स्ट्रेप्टोमाइसिन। इसको आप लोग याद रखेंगे। क्वेश्चन फिफ्टीन, जब किसी रोगकारी जीव विष के विरुद्ध तैयार प्रतिरक्षियां शरीर में प्रविष्ट कराई जाती हैं तो ये क्या कहलाता है? ठीक है, when antibodies prepared against a disease causing organism toxin are injected in the body it is called. मतलब हमारी बॉडी में ऐसी एंटीबॉडीज़ बना के प्रिपेयर्ड की जाती हैं जो कि हमारे रोगों के अगेंस्ट लड़ाई करे, तो इस तरह के जो इंजेक्ट किए जाते हैं इसको हम क्या कहते हैं? Artificial passive immunization, artificial active immunization, natural passive और नेचुरल एक्टिव। तो सबसे पहले ये जो हम खुद कर रहे हैं तो इसलिए नेचुरल तो यहाँ से हट जाएगा, ठीक है। तो आर्टिफिशियल में आपकी कौन सी होगी? पैसिव वाली आपकी यहाँ पे राइट ऑप्शन देखने को मिलेगा, यानी कि कृत्रिम निष्क्रिय टीकाकरण को कहते हैं, ठीक है। जब किसी रोग जीव विष के विरुद्ध तैयार प्रतिरक्षा शरीर में प्रविष्ट कराई कराई जाती है तो वो कृत्रिम निष्क्रिय टीकाकरण कहलाता है, ठीक है। When antibodies prepared against a disease causing organisms toxins are injected in the body it is called artificial passive immunization, ठीक है। तो इसका explanation पढ़ लेते हैं। किसी रोगकारी जीव विष के विरुद्ध तैयार प्रतिरक्षियाँ यानी कि एंटीबॉडीज शरीर में प्रविष्ट कराया जाना आर्टिफिशियल पैसिव इम्यूनाइजेशन कहलाता है। निष्क्रिय टीके में मृत रोगजनक होते हैं। इन प्रकार के टीकों में रोगजनक को तापमान, रसायन, पराबैंगनी किरणों आदि के द्वारा निष्क्रिय कर दिया जाता है और उसे शरीर में प्रविष्ट कराया जाता है। जो टीके में हम रोगजनक लेते हैं यानी कि जो भी bacteria या जो भी जिसका भी हम टीकाकरण कर रहे हैं तो वो क्या होते हैं? मृत होते हैं और उनके लिए एक प्रॉपरली टाइम टेम्परेचर होता है, प्रॉपरली केमिकल्स के थ्रू या तो यूवी लाइट के थ्रू उनको निष्क्रिय यानी कि पैसिव किया जाता है और फिर उससे बॉडी में इंजेक्ट करवाया जाता है, ठीक है। क्वेश्चन फिफ्टीन हो गया आपका। क्वेश्चन सिक्सटीन, निम्नलिखित में से किसका किस रोग को टीकाकरण द्वारा नहीं रोका जा सकता? तो देखिए आप सबको पता है कि पोलियो के लिए वैक्सीन होती है, टीकाकरण होता है, तो ये ऑप्शन में नहीं आएगी, यानी कि पोलियो। फिर डिप्थीरिया आपको पता है डीपीटी लगाया जाता है, तो ये भी नहीं आएगी। निमोनिया की बात करें तो निमोनिया भी रोका जा सकता है। अमीबियासिस ऐसी डिसीज़ है जिसको टीकाकरण के यानी कि वैक्सीनाई वैक्सीनेशन के थ्रू इसे रोका नहीं जा सकता, ठीक है। तो अमीबियासिस यहाँ पे ऑप्शन डी आपका हो जाएगा। अमीबियासिस एक संक्रामक रोग है जो कि एंटअमीबा हिस्टोलिटिका द्वारा नामक परजीवी के कारण होता है। याद रखिएगा एंटअमीबा हिस्टोलिटिका, इसे टीकाकरण द्वारा नहीं रोका जा सकता, जबकि पोलियो, डिप्थीरिया का निमोनिया रोग का टीकाकरण द्वारा उसे रोका जा सकता है। वैक्सीन लगवा दी जाती है जिससे हम ये चीज़ें रोक सकते हैं, लेकिन अमीबियासिस क्योंकि एंटअमीबा हिस्टोलिटिका के थ्रू होता है इसलिए इसे रोका नहीं जा सकता। ये प्रोटोजोआ में आएगा और ये आपका प्रोटिस्टा के अंदर आएगा, एंटअमीबा हिस्टोलिटिका।
क्वेश्चन 16, इनमें से कौन सा सूक्ष्म जीव नाइट्रोजन फिक्सेशन यानी कि नाइट्रोजन स्थिरीकरण में मुख्य भूमिका निभाता है? राइजोबियम निभाता है कि Lactobacillus, Pseudomonas, none of these. तो जो फिक्स नाइट्रोजन को करता है वो आपका है राइजोबियम। ठीक है, वही क्या करता है, फिक्स करता है नाइट्रोजन को ज़मीन में। राइजोबियम जीवाणु लेग्यूमिनेसी कुल के पौधों की जड़ों में सहजीवी के रूप में वास करता है तथा वहाँ पर नाइट्रोजन को फिक्स करने में क्रिया में भाग लेता है। ठीक है, नाइट्रोजन फिक्सेशन राइजोबियम कर रहा है। ठीक है, और क्या कर रहा है, इस तरह से ये हमारी साइकिल पूरी चलती रहती है, nitrogen cycle. Question 18, Xanthomonas citri निम्न के लिए एक रोग कारक जीव होता है। Xanthomonas citri is a causal organisms of fire blight in apple, wilt disease in potatoes, citrus canker, yellow, yellow ear rot of wheat. तो आपको पता है कि सिट्रस कैंकर जो आपका है यही आपका राइट ऑप्शन है। ठीक है, डिटेल कर लेते हैं। सिट्रस कैंकर रोग, ठीक है, ये एक तरह का रोग है, डिसीज़ है, जो किसके थ्रू होती है, जेंथोमोनास सिट्राई नामक रोग जनक जीवाणु। ठीक है, bacteria है आपका। ये एक दंड रूपी ग्राम पॉजिटिव व वायवीय जीवाणु है। ठीक है, आप ग्राम पॉजिटिव पढ़ चुके हैं इससे पहले हम सेट में। और यहाँ पे कह रहे हैं वायवीय जीवाणु है, तो यानी कि एरोबिक और एनाएरोबिक bacteria होते हैं, यहाँ पे एरोबिक ये bacteria में आएगा। इसमें केवल एक ध्रुवीय यानी कि पोलर फ्लैजेलम पाया जाता है। ठीक है, प्रत्येक जीवाणु की लंबाई 1.5 से 3 माइक्रोन माइक्रोग्राम माइक्रोमीटर तथा चौड़ाई 0.5 से 1.5 माइक्रोमीटर होती है। यहाँ पे थोड़ी सी डिटेल बता दिए जा रहा है कि इस bacteria की किस तरह का bacteria है और उसकी क्या-क्या लंबाई और चौड़ाई है। ठीक है, तो मेन हमने क्या पढ़ा, Xanthomonas citri is a causal organism of citrus canker. 19, citrus canker एक उदाहरण है viral disease, bacterial disease, algal disease, fungal disease. तो अभी हमने पढ़ा ये एक तरह की कैसा bacteria इसमें इन्वॉल्व होता है, तो ये एक तरह की क्या है, बैक्टीरियल डिसीज़ है। फिर तीसरा क्वेश्चन सिट्रस कैंकर पर आया, सिट्रस कैंकर रोग उत्पन्न होता है किसके थ्रू? अभी हमने पढ़ा था जेंथोमोनास सिट्राई के थ्रू होता है, तो ऑप्शन बी आपका यहाँ राइट होता है। तो आपके यहाँ 20 क्वेश्चन कंप्लीट हो गए हैं, हर सेट में 10-10 क्वेश्चन पढ़ाए जाते हैं। नेक्स्ट सेट में नेक्स्ट, नेक्स्ट 10 क्वेश्चंस हम लोग फिर पढ़ते हैं। Okay, thank you so much.